हे गाइस, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि pregnancy में खुजली से क्या एक गर्भवती महिला पता कर सकती है कि होने वाला जो बेबी है, बच्चा है, वो लड़का होगा या लड़की होगी। इस वीडियो में आपको बहुत ही बारीकी से समझाऊंगी। मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि क्या ये बात सही होती है या फिर नहीं। pregnancy में आखिर खुजली कहाँ कहाँ होती है, क्यों होती है, इससे बचने के लिए क्या उपाय करने चाहिए और कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए आपको क्या करना है, वीडियो को एंड तक वॉच करना है ताकि आपको जो भी डाउट है खुजली से रिलेटेड वो सारे क्लियर हो जाएं। तो वीडियो को एंड तक वॉच जरूर कीजिएगा। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं। बस उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा क्योंकि दोस्तों आपके एक लाइक से ना हमें बहुत ही ज्यादा खुशी मिलती है। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखना चाहते हो ना तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, जिससे क्या होगा जब भी वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि pregnancy में खुजली क्यों होती है, क्या रीज़न होते हैं और क्या उपाय करने चाहिए। फिर मैं आपको बताती हूँ कि खुजली से एक महिला कैसे जान सकती है कि होने वाला जो बच्चा है वो लड़का होगा या लड़की होगी। तो गाइस, सबसे पहले जानते हैं कि pregnancy में खुजली क्यों होती है। देखिए, काफ़ी महिलाओं के प्राइवेट पार्ट में खुजली होती है, तो काफ़ी महिलाओं के ब्रेस्ट में खुजली होती है, निप्पल में खुजली होती है। तो सबसे ज़्यादा खुजली जो होती है ड्यूरिंग pregnancy वो पेट पर होती है। अब मैं आपको ये समझाती हूँ कि कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। देखिए, अगर आपके प्राइवेट पार्ट में खुजली हो रही है, यूरिन करते टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, तो ये इन्फेक्शन होने का भी खतरा हो सकता है, यानी कि इन्फेक्शन होने का भी संकेत है। तो ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। जब आपकी यूरिन में जलन हो, आपको यूरिन में बहुत ज़्यादा दर्द हो करते टाइम पे, प्राइवेट पार्ट में खुजली हो, तो ऐसे में डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, ठीक है। अगर आपके ब्रेस्ट में खुजली हो रही है तो घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ही नॉर्मल सी बात है, क्योंकि ब्रेस्ट में खुजली आपके आपके ब्रेस्ट का जब साइज बढ़ता है, जब मिल्क की मात्रा बनने लगती है ब्रेस्ट में, तो जाहिर सी बात है साइज बढ़ने लगेगा। जब साइज बढ़ेगा तो बहुत ज़्यादा खिंचाव आता है और खिंचाव होने की वजह से बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ जाती है, रूखापन सा होने लगता है, जिसकी वजह से खुजली होने लगती है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार पेट पर भी यही चीज़ होती है। जैसे कि गर्भ में बच्चे का विकास बढ़ता है तो जब अंदर से बच्चे का विकास बढ़ता है, विकास अच्छे से होता है, यानी कि ग्रोथ जब बढ़ती है बच्चे की, तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा दबाव बनता है, अंदर से बहुत ज़्यादा दबाव बनता है, जिसकी वजह से पेट काफ़ी बड़ा हो जाता है। पेट जब बढ़ता है तो उसमें भी बहुत ज़्यादा रूखापन सा आ जाता है और खुजली होने लगती है, ठीक है। इतने सारे डाउट आपके क्लियर हो गए कि क्यों होती है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या उपाय करने हैं ताकि खुजली से आपको राहत मिले। देखिए, सबसे पहली बात, कुछ सावधानियां आपको बरतनी है। आपको किसी क्रीम प्रोडक्ट का यूज नहीं करना है, ठीक है। बिना डॉक्टर की परमिशन से किसी भी चीज का यूज नहीं करना है। आप क्या करें, अगर आपको खुजली हो रही है तो आप कॉटन का क्लीन कपड़ा लीजिए, उससे आप सहला सकती हैं जहां पर भी आपको खुजली हो रही है। मान लीजिए अगर आपके पेट पर खुजली हो रही है तो कॉटन के कपड़े से आप सहला सकती हैं। अगर आपके निप्पल पे खुजली हो रही है, ब्रेस्ट पे खुजली हो रही है, तो भी आप कॉटन के कपड़े से सहला सकती हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, आपको दोस्तों नाखूनों से बिल्कुल नहीं खुजलाना है, इससे इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो और रैशेज भी बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको हमेशा कॉटन का कपड़ा यूज़ करना चाहिए, उससे ही सहलाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकती हैं, मॉइस्चराइज करके रख सकती हैं। आप बॉडी लोशन का यूज़ कर सकती हैं, कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकती हैं, मतलब ऑयली त्वचा रखिए, ठीक है। ड्राइनेस मत होने दीजिए अपनी बॉडी पर जहां पर भी आपको खुजली हो रही है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, आपको ऐसी क्रीम नहीं लगानी है जिसमें बहुत ज़्यादा केमिकल हो, ऐसी चीज़ें आपको यूज़ नहीं करनी है, बस इसी बात का ध्यान रखना होगा। अगर बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, आप रात रात में सो नहीं पाती है, तो ऐसे केसेस में दोस्तों आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, ठीक है। अब मैं फाइनली आपको ये बताती हूँ क्या खुजली से एक महिला पता लगा सकती है कि होने वाला जो बेबी होता है वो लड़का होगा या लड़की होगी। आपने काफी आर्टिकल्स में देखा होगा और काफी शायद वीडियोज में भी सुना होगा कि अगर pregnancy के टाइम पर खुजली ज्यादा होती है तो ऐसे में लड़का होता है और खुजली ज्यादा नहीं होती है तो ऐसे में लड़की होती है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी दोस्तों नहीं होता है। मैंने आपके सारे डाउट इसीलिए क्लियर किए हैं कि खुजली क्यों होती है, मैंने सारे आपको रीजन बताए हैं ताकि आपके डाउट क्लियर हो जाए, ठीक है। खुजली से बेबी का जेंडर पता नहीं किया जा सकता है क्योंकि ये चीज आपके बॉडी हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड होती है और कुछ रीजन भी हो सकते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से खुजली होने लगती है, ठीक है। तो होप करते हैं आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर pregnancy में कोई भी परेशानी होती है तो बिना डॉक्टर की परमिशन से आपको कोई भी मेडिसिन का यूज नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जब जब भी आपको कोई परेशानी होती है सिर्फ और सिर्फ आपको अपने डॉक्टर की ही सलाह लेनी है। तो इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी मदद मिलती है, हेल्प मिलती है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.